क्लास ट्वेल्थ का एनसीईआरटी सॉल्यूशन जिसमें physics के अंदर Electric Field and Charges की बैक एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 20 जो है वो हम लोग टेकअप करने वाले हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गॉस लॉ के कॉन्सेप्ट के हिसाब से। एक पॉइंट चार्ज है जो कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स को कॉज कर रहा है। हमारे पास जो है वो फ्लक्स की वैल्यू गिवन है यहाँ पे, और कितनी वैल्यू गिवन है, minus one into ten power three newton metre square per coulomb जो है वो हमारे पास फ्लक्स की वैल्यू है। To be spherical Gaussian surface, और ये किसके अंदर प्रेजेंट है, ये कोई चार्ज जो है वो इस पर्टिकुलर के अंदर जो है वो कुछ टोटल प्रेजेंट होगा जिसके अंदर से फ्लक्स जो है वो इतना निकल रहा है, और इसका रेडियस मेरे पास जो है वो किसके बराबर प्रेजेंट है, रेडियस हो गया हमारे पास 10 सेंटीमीटर के बराबर जो है वो यहां पे प्रेजेंट है। ठीक है, if the radius of the Gaussian surface were doubled तो कितना फ्लक्स जो है वो उसके अंदर से पास करेगा। देखो मान लो ये चार्ज था क्यू और ये मेरे पास सरफेस था, इसके अंदर से जो फ्लक्स निकल रहा था क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट था। अब यही मैंने सरफेस को जो है वो क्या कर दिया, बड़ा कर दिया, मतलब रेडियस बड़ा कर दिया। अब चार्ज वही प्रेजेंट है उसके अंदर, तो इसके अंदर से भी फ्लक्स कितना निकलेगा, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट ही निकलेगा। एक चीज आप अपने दिमाग में बिठा लो, फ्लक्स चार्ज की Electric Field लाइंस है, वो एक्सटर्नल सरफेस पे डिपेंड नहीं करती हैं कि कितनी नंबर ऑफ फील्ड लाइंस जो है वो निकल रहे हैं, क्योंकि फ्लक्स की अगर हम लोग बेसिक डेफिनेशन अंडरस्टैंड करें ना, तो फ्लक्स की बेसिक डेफिनेशन हम लोगों के पास ये बोलती है कि कितनी नंबर ऑफ फील्ड लाइंस जो है वो एक सरफेस को काट रही है। ठीक है, इररिस्पेक्टिव ऑफ वो सरफेस डिफॉर्म्ड है, शेपलेस है, कुछ भी है, वो सरफेस को कितनी नंबर ऑफ फील्ड लाइंस काट रही है वो सिर्फ एक ही चीज पे डिपेंड कर रहा है, वो है चार्ज। अब यहां पे चार्ज अगर सेम है, रेडियस बढ़ा दो, कम कर दो, उसको सरफेस को क्रुक्ड कर दो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब अगर मैं सरफेस इस तरह की शेप का कर दूं, सरफेस बड़ा कर दूं, छोटा कर दूं, रत्ती भर फर्क नहीं पड़ेगा भैया। जो हमारे पास फ्लक्स की वैल्यू है वो क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट ही रहेगी। तो ये फर्स्ट पार्ट जो है मैं अज्यूम कर रहा हूं आपको क्लियर है। What is the value of the point charge? अब value of the point charge हम लोग जो है वो कैसे निकाल सकते हैं, ये चीज आप अपने दिमाग में जो है वो बिठा लो। हमारे पास फॉर्मूला है फ्लक्स का, विच इज इक्वल टू किसके बराबर रहता है, क्यू बाय एप्सिलॉन नॉट के बराबर रहता है। फ्लक्स की वैल्यू हमारे पास गिवन है टेन पावर थ्री, क्यू की वैल्यू मेरे को निकालनी है, और ये एप्सिलॉन नॉट क्या होता है, eight point eight five times ten power minus twelve. इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो क्यू की वैल्यू आ जाएगी eight point eight five times ten power minus nine coulomb, या इसको हम लोग जो है नेगेटिव में आएगी तो ये क्या, क्या लिख सकते हैं, minus eight point eight five ten power minus nine जो है वो नैनो कूलम के बराबर जो है वो रहता है। और यहां पे हमारे पास चार्ज की वैल्यू जो है वो eight point eight five times ten power minus nine या eight point eight five nano coulomb के बराबर जो है वो हो जाएगी। मैं जूम कर रहा हूं, ये पर्टिकुलर क्वेश्चन भी आपको क्लियर है।